फ़र्स्ट आपको आपके हाथ को क्लीन करना होगा और उसके बाद मॉइस्चराइज़र अप्लाई करना होगा। और मॉइस्चराइज़र को अप्लाई करने के बाद बहुत अच्छे से ब्लेंड भी कर लेना होगा। और मॉइस्चराइज़र को ब्लेंड करने के बाद आपको एक पेन लेना है, लेकिन मॉइस्चराइज़र बहुत ही कम क्वांटिटी में अप्लाई करना होगा, नहीं तो पेन से लाइन नहीं बनेगा। और पेन ले रही हूँ मैं, पेन से धीरे धीरे करके एक लाइन बना लूँगी। अगर आप बहुत ज़्यादा मॉइस्चराइज़र अप्लाई कर चुके होगे तो आपको थोड़ा सा क्लीन भी करना होगा। एक टिश्यू ले लीजिए और उसको क्लीन कर सकते हो आप टिश्यू से। फिर मैं एक लाइन बनाने के बाद एक फिंगर रख दूँगी, ये मिडिल फिंगर है, मिडिल फिंगर को रख के उस मिडिल फिंगर का जितना, मिडिल फिंगर जितना चौड़ा होती है उतना गैप दे देना है। फिर दूसरी लाइन बना लेना है आपको दूसरी साइड। और अब ऊपर के लाइन बनाना होगा, थोड़ा सा जो फ्रंट का एरिया है उसको छोड़ के उसके बाद ही आपको ऊपर का लाइन बना लेना होगा। धीरे धीरे मैं इसी तरह से eye makeup को कर, eye makeup मतलब eyebrows बनाते जाऊंगी। बहुत ही easy steps है ये, इजी मतलब बहुत ही ज़्यादा easy steps है। और उसके बाद मैं दूसरी साइड भी eyebrows को बना लूँगी धीरे धीरे करके। और ये सबसे easy steps है और और भी सारे स्टेप्स हैं eyebrows बनाने के लिए, लेकिन मुझे ये ज़्यादा इजी लगा तो मैं ये फास्ट दिखा रही हूँ आप लोगों को। और भी सारे जितने स्टेप्स हैं मैं बहुत ही जल्द लाने वाली हूँ। और उसके बाद मैं यहाँ से डॉट बनाऊँगी आई लाइन। और फिर से आपको एक फिंगर का गैप दे देना है। गैप देने के बाद ही डॉट बनाइएगा। एक फिंगर गैप दे दी हूँ मैं, दोनों साइड ही एक फिंगर करके गैप देना है और उसके बाद आई लाइन बनाना है। जो फ्रंट का जो डॉट्स है वो एक फिंगर गैप, जो सेकंड डॉट है वो थोड़ा ज़्यादा गैप देना है आपको। और उसके बाद मैं eyebrows के लास्ट स्टेज लास्ट से स्टार्ट करके फिर यहाँ तक आके एक और डॉट बना लूँगी। दोनों साइड आप इसी तरह से I dot बना लेना है और फिर दोनों डॉट्स को कनेक्ट कर लेना है एक दूसरे के साथ। और ये होगी डॉट्स बनाना। डॉट्स के बाद अब मैं दोनों डॉट्स को कनेक्ट कर लूँगी। दूसरी साइड भी मैं इसी तरह से कनेक्ट कर लूँगी और ये हो गया आई लाइन। और यहाँ से नोज़ की लाइन बनेगी, लेकिन मैं नोज़ को पेन से नहीं बनाऊंगी, आप भी मत बनाइए, आई शेडो से बना लेना। और उसके बाद मैं एक आई शेडो ले रही हूँ ब्लैक कलर, उससे फिल कर रही हूँ, लेकिन आप आई शेडो से बिल्कुल ही फिल मत कीजिए क्योंकि आई शेडो बहुत ही ज़्यादा एक्सपेंसिव होता है। आप हैंड पर eye makeup प्रैक्टिस करने के लिए कोई भी सस्ते वाला काजल ले लीजिए और उससे फिल कर लीजिए eyebrows को। ये अब मतलब ये इजी भी होगा और बहुत ज़्यादा खर्चा भी नहीं आएगा आपके ऊपर। तो मैं आई शेडो से फील कर रही हूँ, आप कोई भी सस्ते वाला काजल ले लेना। मैं भी ज़्यादातर काजल ही अप्लाई करती हूँ, लेकिन आज ही मैं आई शेडो यूज़ कर रही हूँ। और उसके बाद दोनों साइड ही मैं फील कर लूँगी।
तो फील करने के बाद क्लीन भी करूँगी। और क्लीन क्यों करना है? क्योंकि कई बार एक ऐसा भी होता है एक्स्ट्रा प्रोडक्ट लग जाता है ब्लैक आई शेडो या फिर काजल। और ऐसा भी होता है कि थोड़ा मोटा हो गया, उसको पतला भी करना होगा तो उसी, उसके लिए क्लीन करना होगा। क्लीन मतलब मॉइस्चराइज़र से मैं कर रही हूँ, एक फ्लैट एंगुलर ब्रश ले रही हूँ और उस पर थोड़ा सा मॉइस्चराइज़र लेकर के मैं उससे क्लीन कर रही हूँ। आप चाहो तो मिसलर वाटर भी ले सकते हो, लेकिन उससे एक प्रॉब्लम हो सकती है क्योंकि वो लिक्विड होता है और मॉइस्चराइज़र ठीक होता है तो वो फैलता नहीं है मॉइस्चराइज़र। और मिसलर वाटर क्या होता है, वो फैल जाता है और इससे आपका eyebrows बिगड़ सकता है। क्योंकि आप हाथ पे प्रैक्टिस कर रही हो ना, पूरा ही आप क्रिएट कर रहे हो तो इसीलिए वो बिगड़ सकते हैं मतलब मिसलर वाटर से। तो ज़्यादा अच्छा होगा आप सस्ते वाला कोई भी मॉइस्चराइज़र लेके ऐसे करके क्लीन कर ले सक, क्लीन कर सकते हो धीरे धीरे करके मेरी तरह। तो मैं दोनों साइड ही क्लीन कर लूँगी, मॉइस्चराइज़र को इस तरह से अप्लाई करूँगी और धीरे धीरे करके क्लीन कर लूँगी। दोनों साइड ही क्लीन कर लूँगी और ये एक फ्लैट एंगुलर ब्रश है, बहुत ही पतला ब्रश है ये और इससे मैं क्लीन कर रही हूँ धीरे धीरे करके। अब जो आईलाइनर ब्रश होती है ना, फ्लैट एंगुलर ब्रश, उसी से कर सकते हो। तो जितना छोटा ब्रश होगा उतना ही अच्छा होगा आपके लिए, क्योंकि ये छोटे एरियाज़ के लिए छोटे ब्रश। और फिर मैं ये क्यू टिप ले रही हूँ, क्यू टिप से मैं जो एक्स्ट्रा मॉइस्चराइज़र है या फिर क्लीन करने वक्त जो काला हो गया था ना, उस जगह को मैं क्लीन कर रही हूँ, ताकि जो आई बेस लगाओ वो काला ना दिखे। तो मैं बहुत अच्छे से क्लीन कर लूँगी। तो ऊपर नीचे दोनों साइड क्लीन कर लूँगी और फिर मैं एक आइवरी शेड का बेस ले लूँगी और उसी से मैं कर सकती आप आइवरी शेड की जगह पर आप अपने स्किन टोन के दो सेड लाइटर टोन फाउंडेशन या फिर कोई भी बेस ले सकते हो। उसके बाद मैं इस तरह से एक लाइन बना लूँगी। उसी ब्रश से मैं अप्लाई कर रही हूँ आइवरी शेड को, एक लाइन बना लूँगी, फिर लाइन को थोड़ा सा बढ़ाऊँगी धीरे धीरे करके। आप चाहो तो आप ऐसे ना करके, मैं इजी भी दिखा रही हूँ, आप उसी तरह से कर सकते हो, क्योंकि ये थोड़ा हार्ड हो सकता है। आप अगर लाइन बनाने जाओगे तो इधर उधर हो सकती है।
और अब आप ठीक से देखिए मैं कैसे कर रही हूँ। मैं बस ब्रश को eyebrows की लाइन पे बिठा रही हूँ और उसको नीचे की तरफ खींच रही हूँ। एक ही लाइन पे ब्रश को बिठाना है और धीरे धीरे करके नीचे की तरफ खींचना है। बिल्कुल ही पास पास बिठा के धीरे धीरे करके खींचूंगी और धीरे धीरे करके इसको एक लाइन की तरह बना लूँगी। और ये सबसे easy steps होगा आपके लिए। और पहले ही आप अगर लाइन बनाने जाओगी ना तो वो eyebrows को बिगड़ सकती है, क्योंकि आपके हाथ अभी तक सेट नहीं हुई है।
तो मैं ऐसे करके ब्रश को पास पास ही बैठा के धीरे धीरे करके नीचे की तरफ़ खींच लूँगी और इससे लाइन बन जाएगी eyebrows की। ऊपर की साइड भी मैं बिल्कुल ही इसी तरह से करूँगी, बिल्कुल ही पास पास ब्रश को बिठा के ऊपर की तरफ़ खींचूँगी और इससे भी ऊपर का भी लाइन बहुत अच्छे से बन जाएगा। और इसी तरह से आप भी बना सकते हो, बहुत ही इजी होगा आपके लिए ये। मैं भी पूरा दोनों साइड ही मैं कर लूँगी इसी तरह से और उसके बाद मैं ब्लेंड करूँगी। और अगर आपको पतला करना है तो आप जितना पतला करना है वो आप मॉइस्चराइज़र से क्लीन कर लेना, नहीं तो इसके मतलब बेस लगाने के बाद काला दिख सकता है। तो मैं थोड़ा सा पतला करूँगी तो आप देख सकते हो मैं ज़्यादा eyebrows के पास ले आके उसको ऊपर की तरफ खींचूँगी और फिर लाइन को थोड़ा सा बढ़ाना होगा। और फिर इस तरह से मैं पूरी eyebrows के ऊपर मतलब eyebrows को हाईलाइट करने के लिए मैं बेस को बहुत अच्छे से अप्लाई कर लिया और उसके बाद मैं एक कंसीलर ब्रश से ब्लेंड कर रही हूँ। जो भी आपको करना है वो धीरे धीरे करना होगा, नहीं तो इधर उधर हो सकती है। तो मैं धीरे धीरे करके ब्लेंड कर लूँगी। जो आई बेस लगाया है कंसीलर ब्रश से मैं धीरे धीरे करके उसको ब्लेंड करूँगी। अभी धीरे धीरे करके ब्लेंड कर लेना और दोनों साइड ही मैं ब्लेंड कर लूँगी बहुत ही हल्के हाथों से धीरे धीरे करके। मैं किस तरह से ब्लेंड कर रही हूँ आप इसे देख कर ही समझ सकते हो और आप भी इसी तरह से ब्लेंड कर सकते हो। और उसके बाद अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी मैं। ब्लेंड करने के बाद मैं आई लाइन को थोड़ा सा मोटा कर लूँगी और अब ये ऑलमोस्ट रेडी हो चुका है। और अब मैं नोज़ बनाने वाली हूँ। नोज़ के लिए मैं एक ब्राउन कलर का आई शेडो ले रही हूँ, ये डार्क ब्राउन है। नोज़ को बनाने के लिए आपको
जहाँ से आईब्रो स्टार्ट होती है वहीं से अप्लाई करके नीचे की तरफ आना है। आप देख सकते हो eyebrows के फ्रंट से अप्लाई करते हुए मैं नीचे की तरफ आ रही हूँ। दोनों साइड ही इसी तरह से करना होगा आपको। मैं भी इसी तरह से ही कर रही हूँ। और आप स्ट्रेट लाइन भी बना सकते हो। मैं धीरे धीरे करके ब्लेंड करते हुए आई शेडो को अप्लाई कर रही हूँ। राइट साइड पे थोड़ा ज़्यादा आई शेडो लग गया है, उसको भी मैं क्लीन भी कर लूँगी। एक क्यू टिप ले लूँगी, क्यू टिप से मैं जो एक्स्ट्रा आई शेडो लग गया था उसको हटा दूँगी। और मैं धीरे धीरे कर के फिर से मैं अप्लाई करूँगी। हटाने के बाद मैं थोड़ा थोड़ा करके और आई शेडो ले लूँगी। आप भी थोड़ा थोड़ा करके जितना लग लगेगा आपको उतना आप ले सकते हो। धीरे धीरे करके ब्लेंड करते हुए आपको अप्लाई करना होगा। आप चाहो तो बस एक स्ट्रेट लाइन भी बनाकर काम चला सकते हो, क्योंकि आप हैंड पर प्रैक्टिस करने के लिए कर रही हो। आप बस प्रैक्टिस करने के लिए उतना ज़्यादा परफेक्ट नोज़ बनाने की ज़रूरत नहीं है। तो फिर से मैं क्लीन कर लूँगी। जो आई के लाइन, जहाँ से आई के लाइन स्टार्ट होती है उस वहाँ पर थोड़ा सा छोड़ के हमें नोज़ बनाना होगा। तो मैं इसीलिए
उसको क्यू टिप की मदद से क्लीन कर लूँगी। फिर मैं क्यू टिप पे ही थोड़ा सा ऑफ़ वाइट कलर मतलब वाइट कलर आई शेडो भी ले सकते हो या फिर आप बेस भी ले सकते हो। तो मैं धीरे धीरे करके उसको अप्लाई कर लूँगी क्यू टिप की मदद से। और अब नोज़ को आप देख सकते हो, नोज़ थोड़ा रियल लग रहा है। आप इसी तरह से कर सकते हो। ये बहुत ही easy steps है। तो आप देखिए हो गया नोज़। और उसके बाद मैं आई कंसीलर ब्रश पे थोड़ा सा आई बेस ले रही हूँ, उसको मैं अप्लाई कर रही हूँ। आप कोई भी बेस ले सकते हो, आप कंसीलर भी अप्लाई कर सकते हो। तो मैं धीरे धीरे करके उसको अप्लाई कर रही हूँ, ब्लेंड करते हुए अप्लाई कर रही हूँ। आइज़ के जो आगे का हिस्सा है, मतलब आई लाइन के जो फ्रंट का हिस्सा है वहाँ पर, और ऐसे करके मैं बेस को अप्लाई कर लूँगी। और इसी बेस के ऊपर हम आई शेडो अप्लाई करेंगे। तो आप देख सकते हो मैं धीरे धीरे करके अप्लाई कर रही हूँ। दोनों साइड ही मैं अप्लाई कर लूँगी धीरे धीरे करके। और ये बहुत ही easy steps है। और ये ऑलमोस्ट रेडी हो चुका है। दोनों साइड करने के बाद ये पूरा रेडी हो जाएगा। तो ऐसे ही करके मैं करती हूँ ज़्यादातर। और और भी कई तरह मतलब कई सारे स्टेप्स हैं, मैं वो उसका भी वीडियो बहुत ही जल्द आने वाली हूँ। लेकिन ये आपके लिए बहुत ही इजी होगा करने में। तो आप बिल्कुल मतलब आप ज़रूर घर में प्रैक्टिस कीजिएगा। और eye makeup करने के लिए आपके हाथ रेडी हो चुके हैं और आप इसके आप इसी के ऊपर ही eye makeup कर सकते हो। दोनों आईज बन चुका है, बना लिया है मैंने। तो आप इसी के ऊपर eye makeup कर सकते हो घर में प्रैक्टिस के लिए। और आपको कोई मॉडल की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हर रोज़ मॉडल पाना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो आप अपने हाथ पर भी eye makeup कर सकते हो और बहुत ही सुंदर सुंदर eye makeup कर सकते हो। तो आज के लिए यही तक, मिलता है नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए बाय बाय।